हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। Welcome in magic kitchen of Krishna. Magic kitchen हमेशा लाता है आपके लिए अमेजिंग डिलीशियस रेसिपी। तो डिलीशियस रेसिपी के लिए सब्सक्राइब कर दीजिएगा magic kitchen of Krishna, bell icon press कर दीजिएगा। अच्छा लगे तो अच्छे अच्छे कमेंट कीजिएगा और हमें बताइएगा कि आपको हमारी रेसिपीज कैसी लगती है। फ्रेंड्स, हम लाते हैं आपके लिए बहुत ही amazing recipes, Indian recipes, traditional recipes और बहुत सारी इनोवेटिव रेसिपीज। तो इनोवेटिव और स्पेशल रेसिपीज बनाने के लिए बने रहिए Magic Kitchen of Krishna के साथ। मैजिक किचन को आपने जो प्यार दिया है उसके लिए तहे दिल से शुक्रिया। यूं ही बने रहिएगा और यूं ही प्यार बरसाते रहिएगा। हम आपके लिए लाते रहेंगे अमेजिंग डिलीशियस रेसिपीज। तो फ्रेंड्स, चलें देखते हैं आज की हमारी रेसिपी कौन सी है और आज की रेसिपी के टिप्स और ट्रिक्स कौन से हैं। तो चलें बनाते हैं आज की स्पेशल रेसिपी। क्या आज आप कुछ डिफरेंट बनाना चाहते हैं? तो चलिए आ जाइए। आज हम लाए हैं आपके लिए एक बहुत ही इंस्टेंट और स्पेशल यमी रेसिपी, बच्चों का फेवरेट। आज हम लाए हैं ब्रेड पिज्जा, वो भी special cheese burst tomato bread pizza. Yummy, tasty and delicious. बनाना चाहते हो तो चलो आ जाओ बनाते हैं आज फिर ये यमी डिलीशियस रेसिपी। बहुत जल्दी बन जाएगा और बहुत ही यमी है, बहुत टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस और चीज़ी भी। तो कलेक्ट कर लीजिए ingredient और आ जाइए हमारे साथ बनाते हैं ये yummy delicious cheese burst tomato pizza. इसे आप अपने छोटी-छोटी पार्टीज के लिए, बच्चों की बर्थडे पार्टी के लिए, और जब बच्चों को जल्दी से कुछ खाना पसंद हो, जल्दी से कुछ बच्चे मांग रहे हो तो तुरंत बनाकर दीजिए ये यमी डिलीशियस पिज़्ज़ा। बहुत कम समय में बन जाता है, मुश्किल से 10 से 12 मिनट आपको preparation में लगता है और 20 मिनट में ये बेक हो जाता है। चले बनाते हैं ये स्पेशल पिज़्ज़ा।
चलिए आ जाइए, बनाते हैं जल्दी से ये ब्रेड पिज्जा। यहाँ पे हमने आठ पीस ब्रेड लिए हैं। देखिए इस तरह के आठ पीस लेने हैं और पिज्जा ट्रे पे जो ओवन में हमें बनाना है उस ट्रे पे हमें बटर पेपर लगा लेना है और उस पर चार ब्रेड को इस तरह से सेट कर लेना है। ठीक है, अब क्या करना है, अब हमें लेना है pizza sauce. तो pizza sauce आप घर पे भी बना सकते हैं और मार्केट से भी ले सकते हैं। आज हम इंस्टेंट बना रहे हैं इसलिए हम मार्केट वाला pizza sauce यूज कर रहे हैं। तो इंस्टेंट यदि आपको बनाना है तो आप मार्केट वाला pizza sauce भी यूज कर सकते हैं। तो pizza sauce को चारों ब्रेड पे अच्छे से फैला दें। मेक श्योर कि ब्रेड बिल्कुल पास-पास लगे हों। चारों ब्रेड पे अच्छे से लगा लेंगे ब्रेड पिज्जा, अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। देखिए ठीक अच्छे से स्प्रेड करना है ताकि सभी ब्रेड पे अच्छे से स्प्रेड हो जाए। तो इस तरह से यदि आप पिज्जा बनाते हैं ना तो मुश्किल से आपको 10 मिनट preparation में लगता है और 20 मिनट में ये बेक हो जाते हैं। आप ओवन में भी बेक कर सकते हैं, आप विदाउट ओवन भी आप बना सकते हैं ये ब्रेड पिज्जा। तब आप एक एक करके सिंगल सिंगल बना सकते हैं। यदि आप गैस फ्लेम पे बनाना चाहते हैं तो सिंगल सिंगल भी आप बना सकते हैं। हम यहाँ पे ओटीजी में बना रहे हैं इसलिए इसे चार ब्रेड पीस को एक साथ ऐड करके हम बना रहे हैं, जो कि देखने में भी अच्छा लगता है, खाने में भी अच्छा लगता है और बहुत टेस्टी डिलीशियस। तो चार की जगह आप छह ब्रेड को भी जोड़ सकते हैं, छह और छह बारह ब्रेड लगेंगे और हम चार के बना रहे हैं तो चार और चार आठ bread slices लगेंगे। तो देखिए बातों ही बातों में हमने अच्छे से pizza sauce स्प्रेड कर दिया। फिर से इसको बिल्कुल क्लोज कर देते हैं और अब इस पे स्प्रेड करेंगे mozzarella cheese. तो चीज़ को स्प्रेड करने में कंजूसी बिल्कुल नहीं करें, अच्छे से स्प्रेड कर दें चीज़ को, क्योंकि बच्चों का पसंद तो चीज़ ही है ना। और पिज़्ज़ा में यदि चीज़ की मात्रा कम होती है तो pizza pizza नहीं होता। तो mozzarella cheese अच्छे से स्प्रेड कर देते हैं। ये देखिए खूब अच्छे से स्प्रेड करेंगे।
तो cheese burst pizza है, इसलिए इनर लेयर में भी चीज़ होगा और आउटर लेयर में भी चीज़ होगा। तो देखिए अच्छे से हम स्प्रेड कर देते हैं चीज़ को और बिल्कुल कवर कर दिया। अब आपको बिल्कुल नहीं पता चल रहा होगा कि चार ब्रेड जोड़े हुए हैं, क्योंकि अच्छे से इसको हमने कवर कर दिया है चीज़ से और चीज़ जो है इन चारों ब्रेड को एक साथ जोड़ देगा। तो पिज़्ज़ा बेस हमारा रेडी हो चुका है। अब इसके ऊपर हम हमारे bread slices लगा देंगे। तो देखिए इनर लेयर हमारा रेडी हो गया है और अच्छे से सेट कर दें। चार स्लाइस हमने नीचे लगाए थे, चार स्लाइस हम ऊपर लगा रहे हैं, तो इसको कवर कर देंगे स्लाइस से, अच्छे से सेट करें। तो देखिए चार स्लाइस से इसको कवर कर देते हैं। इस तरह से यदि आप cheese burst pizza बनाते हैं तो डेफिनेटली बहुत पसंद आएगा बच्चों को। आप इसे अपनी छोटी-छोटी पार्टीज के लिए, बच्चों के बर्थडे पार्टीज में बनाकर दे सकते हैं और बच्चों को बेहद पसंद आएगा। यदि आप कोई कैंटीन वगैरह रन कर रहे हैं तो वहाँ भी आप इस तरह की पिज़्ज़ा रख सकते हैं और ये जल्दी भी बन जाएगा और सबको बेहद पसंद आएगा और आपकी सेल हो जाएगी दुगनी, है ना। तो चलिए अब इस पे लगा देते हैं pizza sauce. तो ऊपर के लेयर में भी अच्छे से चारों ब्रेड पे pizza sauce अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। चलिए जल्दी जल्दी स्प्रेड कर देते हैं। तो जो लोग जल्दी से बनाना चाहते हैं तो वो इस तरह से बना सकते हैं पिज़्ज़ा और बिल्कुल आपको पता ही नहीं चलेगा कि ये वो वाला पिज़्ज़ा है या ये कौन सा पिज़्ज़ा है। पिज़्ज़ा है, बहुत टेस्टी है और डिलीशियस, जल्दी बन जाएगा। तो यदि बच्चे मांगते हैं आपसे पिज़्ज़ा तो तुरंत बना कर दीजिए इस तरह से। तो सारे ब्रेड्स पे अच्छे से स्प्रेड कर दें pizza sauce. ये देखिए बिल्कुल अच्छे से स्पून की मदद से आप अच्छे से स्प्रेड कर दें। चलिए जल्दी से स्प्रेड कर देते हैं pizza sauce सभी ब्रेड पे अच्छे से और उसके बाद हम इस पे स्प्रेड करेंगे mozzarella cheese. Pizza sauce हमने स्प्रेड कर दिया, अब स्प्रेड कर देंगे mozzarella cheese. अच्छे से स्प्रेड करना है। mozzarella cheese स्प्रेड करने में कंजूसी बिल्कुल नहीं करें, क्योंकि पिज़्ज़ा में mozzarella cheese का बहुत बड़ा रोल होता है। तो अच्छे से स्प्रेड कर देते हैं mozzarella cheese. और अब हम इसमें Tomato slices सेट कर देते हैं। दो Tomato के पतले पतले स्लाइसेस कट कर लीजिए, उन स्लाइसेस को आप अच्छे से अरेंज कर दें।
Tomato स्लाइस को अच्छे से अरेंज कर देते हैं। देखिए सब तरफ से अच्छे से अरेंज कर देंगे Tomato स्लाइस। यदि आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो आप Tomato स्लाइस के जगह पर पेपरोनी यूज़ कर सकते हैं और पेपरोनी पिज़्ज़ा बना सकते हैं। हम यहाँ पे प्योर वेजिटेरियन बना रहे हैं, इसलिए हम यूज़ कर रहे हैं टोमेटोज। तो हम बना रहे हैं Tomato bread pizza. Tomato के बाद हम शिमला मिर्च हरी, लाल और पीली अरेंज कर देंगे। ट्रायंगल में कट किया जो देखने में सुंदर लगते हैं। तो ट्रायंगल में हरी, लाल, पीली शिमला मिर्च को हम अरेंज कर देते हैं। तो बेल पेपर्स भी बहुत अच्छे लगते हैं पिज़्ज़ा में, तो अरेंज कर देते हैं। तो जितना आप पसंद करते हैं, जो वेजिटेबल पसंद करते हैं वो वेजिटेबल आप थोड़ा-थोड़ा ऐड कर सकते हैं, जो कि पिज़्ज़ा को एक अच्छा लुक भी देता है और हेल्दी भी बनाता है और टेस्टी भी बनाता है। तो चलिए जल्दी से अरेंज कर देते हैं हम लाल, पीले, हरे और बेल पेपर्स, और साथ में अरेंज कर देंगे black olives. Black olives arrange कर देते हैं। थोड़े से mozzarella cheese और स्प्रेड कर देते हैं इसके ऊपर ताकि ये स्टिक हो जाए mozzarella cheese से, और थोड़े से jalapeños ऐड कर देते हैं। jalapeños से एक तीखापन आएगा जो कि बहुत टेस्टी बनाता है इसको। अब इस पर स्प्रिंकल कर देंगे pizza oregano spice and herb mix. तो सभी चीजें अच्छे से सेट हो चुकी है। ओटीजी को हमने प्रीहीट होने के लिए रखा है। तो चलिए इसको कुछ स्पेशल बनाते हैं, यानी इसमें हम डिजाइन करेंगे मेयो से। तो मेयो से हम इसको डिजाइन करने वाले हैं और हम बनाने वाले हैं अल्फाबेट का ए, बिकॉज हमारे बच्चों के नाम ए से है, तो हम उनको स्पेशल एक पिज्जा दे रहे हैं, तो ए से इसको गार्निश कर रहे हैं। तो आप अपने बच्चों के नाम भी इस पे इस तरह से गार्निश कर सकते हैं, जो कि बच्चों को तो बहुत पसंद आएगा इस तरह से यदि आप उनके नाम का अक्षर इस पे बना देते हैं। तो तैयार है हमारा yummy delicious bread cheese burst tomato pizza. Bake होने के लिए ओटीजी हमने प्री हीट पर रखा है 180 डिग्री 10 मिनट्स के लिए। ओटीजी जैसा ही प्री हो जाएगा हम उसमें बेक करेंगे ये पिज़्ज़ा। इस पिज़्ज़ा को बेक करने के लिए 200 डिग्री पे 20 मिनट सेट करना है। 20 मिनट में ये रेडी हो जाएगा cheese burst pizza. यदि एक लेयर होती तो आप 10 मिनट में इसको बेक कर सकते थे, दो लेयर है इसलिए 20 मिनट लगेंगे। तो देखिए ओटीजी प्री हीट हो चुका है। इसमें हम अपना ब्रेड पिज़्ज़ा को रख देते हैं और ओटीजी को 200 डिग्री 20 मिनट पे सेट कर देते हैं। 200 डिग्री 20 मिनट हो चुके हैं और हमारा ब्रेड पिज़्ज़ा बेक हो चुका है। देखिए कितना यमी, टेस्टी एंड डिलीशियस। जो आप मेयो से लिखते हैं ना, वो बिल्कुल भी खराब नहीं होता, एज इट इज रहता है। तो देखने में भी अच्छा, खाने में भी अच्छा, बहुत टेस्टी। तो तैयार हो गया हमारा yummy delicious cheese burst tomato bread pizza. बहुत ही क्विकली, सिर्फ 20 मिनट में रेडी हो गया है। 10 मिनट आपको preparation में लगेगा, 20 मिनट में आपका पिज़्ज़ा रेडी, यानी आधे घंटे में आपका पिज़्ज़ा बिल्कुल रेडी हो जाएगा। अब आप सर्व कर सकते हैं गर्मा गर्म ये पिज़्ज़ा अपने बच्चों को। बच्चों की पार्टी है तो आप जल्दी जल्दी आप बना सकते हैं इस तरह के ब्रेड पिज़्ज़ा और सर्व कर सकते हैं। तो बहुत ही यमी डिलीशियस ब्रेड पिज़्ज़ा है। देखिए तैयार है हमारा यमी यमी ब्रेड पिज़्ज़ा। मुंह में पानी आ रहा है ना, मुंह में पानी आ रहा है तो जल्दी से बना लीजिए। बहुत ज़्यादा ingredient नहीं लगते हैं, कुछ एक ingredient से बन जाता है यमी पिज़्ज़ा। वेजिटेबल आप जो भी आपको पसंद है आप यूज़ कर सकते हैं। Tomato पिज़्ज़ा है तो Tomato यूज़ किया है। यदि नॉन वेजिटेरियन है तो आप यहाँ पे पेपरोनी यूज़ कर सकते हैं, एग्स यूज़ कर सकते हैं, आप चिकन यूज़ कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद है वो आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो हम प्योर वेज बना रहे हैं, इसलिए हमने यहाँ पे गार्लिक या ऑनियन भी यूज़ नहीं किया है। आप चाहें तो ऑनियन भी यूज़ कर सकते हैं इसके साथ में। तो तैयार है हमारा yummy delicious special cheese burst tomato bread pizza. देखिए कट कर दिया हमने, आप चीज़ देख सकते हैं। तो इस तरह से कट करके सर्व कीजिए आप बच्चों की पार्टी में और आपकी किटी पार्टीज में, या यूं ही है जब भी आपको खाने का मन करे पिज़्ज़ा तो आप इस तरह से बना सकते हैं और कट करके सर्व कर सकते हैं गर्मा गर्म, बहुत टेस्टी होगा। नोट कर लीजिए ingredient और ज़रूर बनाइए इस तरह से पिज़्ज़ा और बताइएगा आपको ये पिज़्ज़ा कैसा लगा। यदि अच्छा लगा तो अच्छे अच्छे कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने व्यूज़ और ज़रूर बनाइएगा। बहुत ही यमी और जल्दी बन जाता है यमी डिलीशियस पिज़्ज़ा। तो बाजार वाली पिज़्ज़ा अब आप भूलने वाले हैं और घर में ही बनाने वाले हैं ये special delicious cheesy pizza, bread pizza, instant pizza, yummy tasty and delicious लग रहा है ना? तो बनाइए ज़रूर और बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। यदि आपको अच्छी लगी तो अच्छे अच्छे कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के बीच में और बनाइएगा ज़रूर।
यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी रेसिपीज हमेशा आपके पास पहले आए। बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि बेल बजे जब भी हम रेसिपी अपलोड करें और आप बना पाए हमारी ये डिलीशियस रेसिपीज। तो इस तरह से ट्रायंगल भी कट करके आप सर्व कर सकते हैं। तो आप स्क्वायर में भी सर्व कर सकते हैं और छोटे छोटे बाइट्स में देना है तो आप ट्रायंगल में भी कट करके सर्व कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी और यमी है। Cheese burst है, अंदर तक चीज है, तो बच्चों को तो स्पेशली बहुत पसंद आएगा और बड़े भी यदि पिज्जा पसंद करते हैं तो डेफिनेटली ये पिज्जा पसंद आने वाला है। देखिए कितना टेस्टी है और बहुत अच्छे से बना है। तो फ्रेंड्स, आपको हमारी आज की रेसिपी कैसी लगी? यदि आपको हमारी आज की रेसिपी अच्छी लगी तो बनाइएगा जरूर और बनाकर आप पिक्स शेयर कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में। और आपको रेसिपीज कैसी लगती है तो जरूर कमेंट करके बताइएगा कमेंट सेक्शन में। हम लाते हैं हमेशा आपके लिए अमेजिंग डिलीशियस रेसिपी। तो अमेजिंग डिलीशियस रेसिपी के लिए Magic Kitchen of Krishna के साथ सदा जुड़े रहिएगा। जो लोग चुपके चुपके चले जाते हैं ना, तो चुपके चुपके मत जाइए, हमारे साथ जुड़े रहिए और सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल। हमारे साथ हमारी फैमिली को बड़ा कीजिएगा। तो हमारी यूट्यूब फैमिली के लिए तहे दिल से शुक्रिया यूं ही जुड़े रहने के लिए और बनाने के लिए अमेजिंग डिलीशियस रेसिपी। तो फ्रेंड्स, बनाइए आज हमारी स्पेशल रेसिपी। हम चलते हैं फिर लाने आपके लिए नई और अमेजिंग रेसिपीज। तो फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में। टिल देन स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और बनाते रहिए amazing recipe, magical recipe magic kitchen of Krishna के साथ।